गांधी फैमिली नहीं पहले सिखों का मैसेकर कतल्याम नहीं एक साजिज के तहत गलियों में बगाबगा के उमारी मां महंनों के रेप किये इनका पेटनी भरा गांधी फैमिली का सिखों के खून से सिखों को मरवा के अभी इनका पेटनी भरा जो और सिखों को छेड़ रहे हैं रवनीत सिंग बिटो सुन ले वह या कर ले रिकॉर्ड उसको बेजा था मेरे खिलाफ वो पार्टी छोड़के गया था लड़ने के लिए लोद्याना में में गया हराया और आज वो कह रहा है कि गांदी तो आतकवादी है शर्मनी चाहिए उस विप्ति को जिसको तीन बार मेंबर ऑपार्लेमेंट बनाया बिट्टू एक बच्चा था गुरकीरत उससे काबिल था इसको कुछ नहीं आता था इसके बाभ्यूद राहुल गांदी ने इसको तीन बार MP बनाया और आज उस राहुल गांदी को कहता कि मैं आतकवादी हूं बिट्टू जी राहुल गांदी आपके कहने से आतकवादी नहीं बनेगा लेकिन आपकी मानसिक्ता आपकी बुद्धी आपके ज्यान के बारे में देश के लोगों को चानन हो रहा है कि कितना असान फरामोश आदमी है अपन शरीर के चथड़े चथड़े उदारे हैं आप उसको अंतकवादी कहते हो और वो व्यत्ती जिसने बाप के कातलों को भी माफ कर दिया है अब उसको अंतकवादी कहोगे आपको बहुत बहुत बदाई अगर आपको लगता है कि राहुल गांदी को अंतकवादी बोलके आपका बीजेपी में कद बढ़ रहा है तो बोलिए हमें कोई अतराज नहीं है लेकिन ऐसी राजनिती अच्छी नहीं है लोग इसको गदारी और असान फरामोशी कहते हैं इसको बचकाना कहते हैं इसको इसको बेवकुफी कहते हैं लोग आपको कह रहे हैं कि इसके दमाग का इलाज होना चाहिए मैं इतना ही कहना चाहूंगा और उनके आकाओं को कहना चाहता हूं कि अपने इस फरजंद जो नए मंत्री को हारे हुए को बनाया है इसको ज़रा बुद्धी मान लड़के को मंद बुद्धी लड़के को ज़रा समझाने का काम करें